ओम नमो भगवते वासुदेवाय। हरे कृष्ण। तो आप सबका स्वागत है। आज हम श्रीमद् भागवत से जो वामन देव आविर्भाव है इस विषय पर चर्चा करेंगे। तो यह अष्टम स्कंध में श्रीमद् भागवत के कथा आती है और श्रीमद् भागवतम भगवान के इन आविर्भावों के कथाओं के बारे में एक प्रमुख जो स्रोत है। तो श्रीमद् भागवत की श्रीमद् भागवत की चर्चा करते हुए, गुणगान करते हुए श्रील जीव गोस्वामी उसे सर्व प्रमाणानाम चक्रवर्ती ऐसी उपमा देते हैं। सारे प्रमाणों का चक्रवर्ती सम्राट वो जो है वो श्रीमद् भागवत है। जैसे मानिए अन्य जो प्रमाण है, हमारे वैदिक प्रमाण, वैदिक शास्त्रों के प्रमाण जो है, पुराण है या फिर वेद है, उपनिषद है, वेदांत सूत्र है, इन सबको अगर कोई राजा के साथ तुलना करे तो श्रीमद् भागवत उनका चक्रवर्ती यानी कोई सम्राट की तरह जो है वो श्रीमद् भागवत है। तो ये श्रीमद् भागवत का विशेष गुण है। खास करके हम देखते हैं कि श्रीमद् भागवत के ऊपर जितनी टीकाएं लिखी गई है वो अन्य कोई भी शास्त्र के ऊपर इतना लिखा नहीं गया है। तो श्रीमद् भागवत के ऊपर छोटी बड़ी पकड़ के सौ से भी ज़्यादा टीकाएं लिखी गई है। अगर आप इसकी तुलना कोई अन्य पुराण जैसे विष्णु पुराण से करते हो तो उस पर एक या दो टीकाएं ज़्यादातर लिखी गई है बस। तो ये श्रीमद् भागवत का एक विशेष स्थान है हमारे सारे वैदिक ग्रंथों में और वैदिक प्रमाणों में। और इस श्रीमद् भागवतम में हर एक लीला जो है ऐसी चुन चुन के दी गई है। एक जिस प्रसंग में मतलब श्रीमद् भागवत जो परीक्षित महाराज है उनको शुकदेव गोस्वामी द्वारा बोला गया, तो इसमें हर एक लीला जो है उन्होंने इस प्रकार से डाली है, एकदम समर्पक, एकदम बहुत उपयोगी शिक्षाओं के साथ। तो इसीलिए जब हम इस श्रीमद् भागवत की कथाओं को भक्तों के माध्यम से, आचार्यों के माध्यम से, उनकी टीकाओं के माध्यम से सुनते हैं तो फिर उसमें हम देखते हैं कि बहुत सारे सुंदर सुंदर शिक्षाएं, बहुत सारे उपयोगी सीखे जो है हमारे जीवन के लिए उसको प्राप्त कर सकते हैं। तो हम देखते हैं कि इसी प्रकार से वामन देव आविर्भाव की इस लीला से भी हमारे जीवन में काफ़ी सुंदर शिक्षाएं जो है हम प्राप्त कर सकते हैं।
और हम देखते हैं कि ये जो कृष्ण लीला या कृष्ण कथा का स्वभाव है, जिसे नित्य नूतना कहा है श्रीमद् भागवतम में, वो खास करके भागवत प्रेमी जो है, भक्त जो है, उनके संग में ये जो है बड़ा सुंदर रूप से प्रस्तुत होता है। जैसे अंग्रेजी में कहावत है कि attention to the details is sign of love कहते हैं। मतलब कि अगर आप किसी से प्रेम करते हो तो स्वाभाविक है कि सारे डिटेल्स जो है उसकी विस्तृत, हर एक चीज़ के बारे में विस्तृत रूप से विचार करते हो, जानकारी रखना चाहते हो। तो उसी चीज़ को भागवत के श्रवण में, भागवत के अध्ययन में भी उसको लागू करना चाहिए कि जितना हम डिटेल्स पे ध्यान देते हैं भागवत में भी कि किस प्रकार से इस लीला में कथानक कैसा है और क्या सीखे है, तो इसको अलग-अलग दृष्टिकोण से जब उसके डिटेल्स के बारे में जानना चाहते हैं तो बड़ा स्वाभाविक रूप से वो अभिनिवेश जो है श्रीमद् भागवतम में वो हो जाता है। बड़ा स्वाभाविक रूप से हम देखते हैं कि श्रीमद् भागवत की कथा में हम जो है वो स्वयं को समरस कर पाते हैं। और ये भाव जो है ये हम देखते हैं कि बहुत महान भक्तों ने इसको प्रस्तुत किया है। श्री राधा सहस्त्र नाम स्तोत्र करके शिवजी द्वारा रचित जो एक स्तोत्र है, उसमें श्री राधा रानी के बारे में जो एक हज़ार नाम जो है राधा रानी के गुणगान के रूप में वो गिनाए गए हैं। तो उसमें शिवजी श्री राधा रानी को एक नाम देते हैं, वो है विद्यार्थिनी। तो देखा जाए तो विद्यार्थिनी एक छात्रा ऐसा नाम दे रहे हैं। तो राधा रानी कैसे छात्रा है? तो इसके ऊपर आचार्य बतलाते हैं कि कैसे कृष्ण जो है आद्यम पुराण पुरुषम नवयौवनंच, कि कृष्ण जो है हमेशा नवयौवन, यानी कृष्ण हमेशा नए नए रूप, नाम, गुण, लीला इसकी प्रस्तुति करते रहते हैं। कृष्ण नए नए भाव धारण करते रहते हैं हमेशा। तो देखिए इन नए भावों में, इन नए रूप में, इन नए नए कृष्ण के लीलाओं में सेवा करने के लिए राधा रानी भी हमेशा नए नए भाव जो है, नए नए कि इस स्थिति में किस प्रकार से कृष्ण की सेवा की जाए नए रूप से, तो इसका विचार करती रहती है हमेशा। तो इसके कारण वे स्वयं भी एक विद्यार्थिनी, एक छात्रा के रूप में रहती है कि कैसे इस स्थिति में कृष्ण की सेवा की जाए और नए प्रकार से और नए प्रकार से या फिर नए विधि से। तो ठीक वही श्रीमद् भागवत, वही कृष्ण जो है वो श्रीमद् भागवत के रूप में भी आते हैं। तो इसलिए श्रीमद् भागवत के भी जब हम कथाएं सुनते हैं, श्रीमद् भागवत के विषयों पे चर्चा होती है, तो हम भी वही विद्यार्थी जो है, एक छात्र का भाव जो है वो हम रखते हैं। और इस भाव के साथ जब हम इसलिए कथा सुनते हैं तो हो सकता है कभी-कभी वही कथा भी हम काफ़ी लोगों से सुने या काफ़ी बार सुने, लेकिन अगर कोई इस प्रकार से एक छात्र का भाव रखता है तो हम देखेंगे कि अलग-अलग दृष्टिकोण से, अलग-अलग प्रकार से वो जो सीखे हैं वो हम सीखते रहते हैं।
और यही ज्ञान की उपलब्धि है। देखा जाए तो ज्ञान जो है वो एक बहते हुए पानी जैसा है। तो अगर पानी बहता हुआ है तो पानी शुद्ध रहता है। अगर कोई पानी जल जो है मानिए वो बह नहीं रहा हो, एक जगह जमा हो जाए, तो फिर ऐसा पानी हम देखते हैं कि तुरंत वो उसमें से बदबू आने लगती है और जितना ज़्यादा पानी हो उतना ज़्यादा बदबू आने लगती है, उसका कुछ उपयोग नहीं होता है दूसरे लोगों के लिए। तो उसी प्रकार से जो हम शास्त्र का ज्ञान सुनते हैं, जिसकी चर्चा करते हैं, वो भी अगर वो इस प्रकार से अलग-अलग दृष्टिकोण से हम सुनते हुए, बोलते हुए अगर बहता रहता है, तो ऐसा बहता हुआ ज्ञान जो है वो हम देखते हैं कि सभी लोगों के लिए काफ़ी उपयुक्त होता है और जो बोल रहा है उसको उसके लिए भी काफ़ी उपयुक्त होता है। तो ये जो कथा है श्रीमद् भागवत के आठवें स्कंध में श्री वामनदेव की कथा जो है वो आती है। आठवें स्कंध में श्रीमद् भागवत के 24 अध्याय है और इसमें प्राय मनवंतर का जो विषय है, मनुओं की अलग-अलग जो मनु है उनके कालावधि, उनका राज्य जो है, इसके बारे में चर्चा आती है। लेकिन जैसे कि भागवत के 10 विषय वस्तु बताए हैं, अत्र सर्गो विसर्गश्च स्थानम पोषणम मूतयः मनवंतरेशानु कथा निरोधो मुक्तिराश्रय। तो ये 10 विषय बताए गए हैं भागवत में, लेकिन ये 10 विषय सर्वत्र सारे भागवत में ही मौजूद है। हालांकि कोई एक स्कंध एक प्रधान रूप से, जैसे अष्टम स्कंध प्रधान रूप से मनवंतर की चर्चा कर रहा हो, लेकिन सभी विषय, तो जैसे भगवान की रक्षा, पोषणम, ये विषय भी इस स्कंध में जो है हमें दिखाई पड़ेगा, या अन्य भी जो सारे विषय है उसके बारे में भी सर्वत्र चर्चा आती है। तो श्रीमद् भागवत के इस अष्टम स्कंध में प्रमुख रूप से हम देखते हैं कि जो समुद्र मंथन है वो लीला, गजेंद्र मोक्षण और तीसरा जो है ये वामनदेव आविर्भाव, इन तीनों विषयों पे ज़्यादातर करके चर्चा हुई है। और यह लीला जो है हमारे आचार्य श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर बताते हैं कि वामन देव की लीला प्रधानतः बलि महाराज के गुणगान के लिए जो है वो है। भगवान ने ये लीला की क्योंकि वो बलि महाराज का गुणगान करना चाहते थे। जो बलि है उनका कैसे भक्ति जो है वो एक आत्मनिवेदन का उदाहरण बन जाता है, यह प्रमुख जो चीज़ है इस लीला से दिखाना चाहते हैं। और साथ ही साथ दक्षिण भारत के एक प्रसिद्ध आचार्य है आचार्य है वेदांत देशिकन, तो वो इस आविर्भाव को, जो वामन देव का आविर्भाव है, इसको रक्षा वामन ऐसे भी कहते हैं। तो रक्षा वामन यानी यह अवतार जो हुआ रक्षा करने के लिए हुआ। तो न कि केवल इंद्र की, जिनके ऊपर बलि महाराज ने आक्रमण किया था, बल्कि बलि की भी रक्षा करने के लिए यह अवतार हुआ, ऐसे वेदांत देशिकन बताते हैं कि बलि को भी अपने जो वैभव है उसका थोड़ा सा अहंकार हो गया था, तो भगवान ने उस अहंकार को भी दूर करके बलि की रक्षा की और साथ ही साथ इंद्र जो कि अपना राज्य, जो कि अपना पूरा जो धन है, संपदा है, उसको खो चुके थे, उनको भी वह प्रदान करके भगवान ने इंद्र की भी रक्षा की। तो ऐसे ये रक्षा वामन है। इस प्रकार से जो वेदांत देशिकन है वो इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो इस कथा के प्रारंभ में जब इस कथा का प्रारंभ होता है तो पहले ही यह प्रश्न आता है वहां पे कि कैसे बले है पदत्रयम भूमे है कस्माद हरिर अयाचत भूतेश्वरः कृपणवद लब्धार्थोपि बबंधतम। परीक्षित महाराज जो है इस श्लोक से प्रारंभ करते हैं कि कस्माद हरि ही, किस कारण से हरि ने बलि से, बलि महाराज से केवल तीन पग की भूमि मांगी। कृपणवत वो कहते हैं कि कोई मानिए जैसे कोई कृपण व्यक्ति होता है, कंजूस व्यक्ति होता है, तो कैसे हम हम समझ सकते हैं कोई व्यक्ति की क्या मांग है, उससे उसके स्तर का कुछ अंदाजा लगा सकते हैं। तो परीक्षित महाराज पूछते हैं शुकदेव गोस्वामी से कि किस कारण भगवान हरि ने एक कृपण व्यक्ति की तरह केवल तीन पग भूमि मांगी बलि से। और और भी अचरज की बात कि लब्धार्थोपि, जब उनका ये जो इच्छा है बलि महाराज ने पूर्ति किया, उनको दे दिया सब कुछ उनके पास जो था, वो भी बभंधतम, फिर उसके पश्चात उनको बांधा क्यों, उनको इस प्रकार से बंदी क्यों बनाया? यह प्रश्न से परीक्षित जो है वो शुरुआत करते हैं इस इस उपाख्यान के बारे में। तो जब शुकदेव गोस्वामी इसके ऊपर उत्तर देना प्रारंभ करते हैं तो बताते हैं कि कैसे जो समुद्र मंथन के पश्चात युद्ध हुआ, दैवासुर संग्राम हुआ, क्योंकि मोहिनी मूर्ति ने सारा जो अमृत है वो देवों को पिला दिया था। तो उसके पश्चात जो युद्ध हुआ, उस युद्ध में इतना महाभयंकर युद्ध हुआ कि उस युद्ध में जो इंद्र है उन्होंने बलि महाराज को पूरी तरह से परास्त कर दिया, उनका धन छीन लिया, उनका सब कुछ छीन लिया। इतना ही नहीं, अशुभी हापितः कहा है, मतलब उनके प्राण भी छीन लिए, प्राण जो है उनके छीन लिए, मतलब बलि का वध कर दिया। तो उस जो संग्राम हुआ था उसमें बलि तो मृत्यु को ही प्राप्त कर चुके थे, लेकिन उस बलि को शुक्राचार्य ने अपनी संजीवनी विद्या से पुनः जीवित कर दिया। और इतना ही नहीं, उनको जीवित करके उनके लिए पूरा जो कि अभी उनको त्रिलोकी का सम्राट बनाना है, इस प्रयास को भी जो शुक्राचार्य है उन्होंने प्रारंभ कर दिया। तो इसलिए बलि जब वे पुनः जीवित हुए इस प्रकार से, तो शुक्राचार्य के बहुत ही एक शुक्राचार्य को बहुत भक्तिभाव से सेवा करने लगे, क्योंकि वे उनको पुनर्जीवित कर दिए थे और इस प्रकार से उनके ऊपर आशीर्वाद जो है वो बरसा रहे थे। तो फिर उन्होंने इस, इस प्रकार से उनकी शुक्राचार्य की सेवा की कि जो बलि है वो पुनः काफ़ी शक्तिशाली जो है वो बन गए। खास करके शुक्राचार्य ने उनके लिए एक विश्वजीत नाम का यज्ञ किया। तो ये विश्वजीत यज्ञ उनको पूरे त्रिलोकी का सम्राट बनाने के लिए था। और इस यज्ञ के पश्चात एक बड़ा सुंदर दैवी रथ जो है वो प्राप्त हुआ बलि को। साथ ही साथ इंद्र के जैसे ही पीले रंग के बड़े विशेष घोड़े प्राप्त हुए, एक सुंदर सिंह की चिन्ह वाली एक ध्वजा प्राप्त हुई, एक सुनहरा धनुष्य प्राप्त हुआ, दो ऐसे तरकश प्राप्त हुए कि जो अक्षय थे, कभी भी उनमें से बाण जो है वो खत्म नहीं होते थे। साथ ही साथ उनको एक ऐसी माला अर्पण की कि जो जिसके पुष्प कभी भी म्लान नहीं होते थे, कभी भी सूख नहीं जाते थे, इस प्रकार से। तो ऐसे सुंदर दिव्य चीज़ों से, आयुधों से पूरी तरह से लैस होके इंद्र के ऊपर जब बलि महाराज ने आक्रमण कर दिया तो ये एक दिव्य शंख जो है शुक्राचार्य ने उनको स्वयं ने प्रदान किया था उसको। और दिव्य शंख को जब बजाया उन्होंने आक्रमण करते हुए इंद्र को, तो उस केवल शंख की ध्वनि से इस प्रकार से वहाँ पे भी भय का वातावरण हो गया अमरावती में, इंद्र के उस लोक में, कि सारे लोग केवल उसका ध्वनि सुन के ही एकदम घबरा गए, एकदम डर गए। और इंद्र ने भी देखा, अरे ये व्यक्ति तो पुनः जीवित होके आ गया और इस प्रकार से चमक रहा है जैसे मानो कितने सारे सूर्य एक साथ आए हो। तो ये देख के हम वहाँ पे देखते हैं कि जो इंद्र है उन्होंने बृहस्पति से पूछा कि अरे इस प्रकार से कैसे यह व्यक्ति जो है, हम देख रहे हैं कि इतना तेज और इतना शक्ति के साथ यह व्यक्ति कैसे यहाँ पे आक्रमण कर पा रहा है। तो जब इस प्रकार से बृहस्पति को पूछा गया इंद्र के द्वारा, तो उन्होंने कहा वहाँ पे बृहस्पति ने कि क्योंकि बलि महाराज ने शुक्राचार्य को इस प्रकार से प्रसन्न किया है जो कि उनके गुरु है, तो केवल इसी के कारण हम देख रहे हैं कि ये इतना सारा तेज जो है वो उनके, उनको प्रदान किया गया है, इतनी सारी शक्ति जो है वो प्रदान की गई है वहाँ पर, क्योंकि शुक्राचार्य उनके गुरु थे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि बड़ा सुंदर सिद्धांत जो है यहाँ पे श्रील प्रभुपाद भी अपने तात्पर्य में प्रस्तुत करते हैं। वास्तविकता से तो इन पूरे, इस पूरे अध्याय में श्रील प्रभुपाद ने काफी सुंदर सुंदर तात्पर्य लिखे हैं, जो कि बहुत सारी शिक्षाएं, बहुत सारे सीख जो है हमारे जीवन में देते। तो इस चीज़ पर विचार करते हुए श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि किस प्रकार से क्योंकि बलि ने गुरु को प्रसन्न किया, इसीलिए उनको इस प्रकार का तेज जो है वो प्राप्त हुआ। यस्य प्रसादात भगवत प्रसादो यस्या प्रसादान नगति कुतोपि। तो हम देखते हैं कि क्योंकि बलि महाराज ने उनके गुरु को प्रसन्न किया तो ये सफलता की कुंजी है देखा जाए तो आध्यात्मिक जीवन में। अगर कोई अपने गुरु को प्रसन्न करता है तो गुरु की प्रसन्नता से वह अपने जीवन में, आध्यात्मिक जीवन में बहुत ऊंचाई को प्राप्त कर सकता है, सारे यश को, सफलता को वो प्राप्त कर सकता है। तो यही पे हम देखते हैं कि ये बलि महाराज के उदाहरण से दिख रहा है। तो खास करके श्रीमद् भागवतम के दशम स्कंद में भी इसके ऊपर चर्चा आती है कि जहाँ पे हम देखते हैं कृष्ण तथा सुदामा, एक बार कृष्ण और सुदामा को जो गुरु माता है सांदीपनि मुनि है उनकी पत्नी, तो उन्होंने कुछ ईंधन की लकड़ी लाने के लिए कहा। तो कृष्ण तथा सुदामा जंगल में चले गए कुछ ईंधन की लकड़ी लाने के लिए। लेकिन फिर जब वे वहाँ पे गए और ईंधन की लकड़ी इकट्ठा कर रहे थे, तभी यकायक एकदम ही अकालिक था वो कि वर्षा जो है, बड़ी घमासान वर्षा जो है उसका प्रारंभ हो गया। साथ ही साथ बड़ा तेजी का तूफान जो है, आंधी वगैरह आने लगा। तो ये इतना भयंकर था कि कृष्ण तथा सुदामा जो है इनको वहाँ से, उस जंगल से बाहर आने के लिए बड़ा असंभव सा हो गया। तो वहीं पे वो एक पेड़ के ऊपर आश्रय ग्रहण किए और वहीं पे रुके रहे और एकदम घमासान वर्षा हो रही थी, आंधी तूफान चल रहा था वगैरह। और पूरी रात तक इस प्रकार से हुआ कि पूरी रात तक ये जो तूफान है वो रुका नहीं। तो पूरी रात तक कृष्ण और सुदामा उसी पेड़ पे बैठे रहे। और इसमें एक विशेष चीज़ थी कि हालांकि इतना सारा तूफान हो रहा था, आंधी हो रहा था, वो जो ईंधन की लकड़ी ली थी कृष्ण और सुदामा ने, उसे कहीं पे उन्होंने फेंक नहीं दिया, बल्कि उस लकड़ी को अपने साथ ही रखे, क्योंकि वो उनकी गुरु की सेवा थी, गुरु माता की सेवा थी। तो वो ईंधन की लकड़ी को दूर नहीं किए, फेंके नहीं, बल्कि अपने साथ में एक हाथ में ईंधन की लकड़ी पकड़े हुए और दूसरे हाथ में एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए कृष्ण और सुदामा जो है वहाँ पे रहे। तो फिर दूसरे दिन जब सुबह हुई और देखा सांदीपनि मुनि ने कि कृष्ण तथा सुदामा जो ईंधन की लकड़ी लाने के लिए गए थे तो वो वापस नहीं आए हैं, तो वे स्वयं उनकी खोज के लिए निकल पड़े और फिर जंगल में वहाँ उस जगह तक पहुँचे जहाँ पे कृष्ण तथा सुदामा वे रुके थे उस पेड़ पर और पूरे ठंडी और आंधी के कारण भीग चुके थे और एकदम वहाँ पे इस स्थिति में थे। लेकिन उस स्थिति में भी उन्होंने देखा कि दोनों ने वो ईंधन की जो वो लकड़ी थी उसको अपने साथ में ही रखा था। तो ये देखते देखने देखने से सांदीपनि मुनि इतने प्रसन्न हो गए उनसे कि उन्होंने कहा कि इस प्रकार के इस घमासान वर्षा में, आंधी में, तूफान में कोई सोचता था कि अरे स्वयं को बचाना चाहिए सबसे पहले, तो वो चीज़ जो है वो महत्वपूर्ण है। लेकिन आपने उस स्थिति में भी ये जो गुरु की सेवा है कि मुझे ये ईंधन की लकड़ी लाने के लिए कहा है, इसका त्याग नहीं किया। तो जब सांदीपनि मुनि ने ये चीज़ देखी तो इतने उनसे प्रसन्न हो गए और तुरंत उनको वहाँ पे आशीर्वाद दिया। उन्होंने कहा कि छंदांसी अयातयामानि भवन्तु इह परत्र च। तो उन्होंने कहा कि ये जो आपने ज्ञान लिया है मेरे से छंदों का, यानी वेदों का, वैदिक शास्त्रों का जो ज्ञान लिया है आपने, तो मैं आशीर्वाद देता हूँ आपको कि ये ज्ञान आपके हृदय में हमेशा नित्य नूतन रहेगा, हमेशा ये जो ज्ञान है वो ताज़ा रहेगा, क्योंकि आपने मुझे इतना प्रसन्न किया है। और ये ज्ञान हमेशा ही आपको मार्गदर्शन करता रहेगा, हमेशा उसमें से नए नए सीख जो है, नए नए जो पहलू है वो आपके सामने आएंगे। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि एक गुरु को प्रसन्न करने का इतना सुंदर जो है एक प्रभाव जो है हम देखते हैं श्रीमद् भागवतम में। श्री श्री श्रीमद् भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर जो कि श्रील प्रभुपाद के गुरु है, तो वे एक बार जा रहे थे मायापुर में, नदी पार कर रहे थे, तो उनके एक जो भक्त है, उनके एक शिष्य है, उन्होंने उनको पूछा भक्ति सिद्धांत सरस्वती को कि आप तो भजनानंदी नहीं हो बल्कि गोष्ठानंदी हो, मतलब आप प्रचार करते हो, सर्वत्र कृष्ण कथा का उपदेश करते हो, लेकिन आपके गुरु जो है वो तो भजनानंदी है, श्रील गौर किशोर दास बाबा जी महाराज जो है वो तो निर्जन भजन करते हैं, वे तो ज़्यादा बात नहीं करते या शहरों में रहते नहीं हैं, प्रचार के कार्य नहीं करते हैं, तो ये कैसे? तो आप क्या आपके गुरु को पालन कर रहे हो कि नहीं? ऐसे उसने प्रश्न पूछा। हालांकि ये नम्र भाव से ही पूछा था, लेकिन वो जानना चाहते थे कि गुरु तो भजनानंदी है और ये गोष्ठानंदी है, यानी प्रचारक है, ये कैसे? तो इस प्रकार से जब भक्ति सिद्धांत सरस्वती को पूछा तो उन्होंने कहा कि देखो, इंजन जो होता है वो इंजन बहुत आवाज़ करता है, इंजन से बहुत आवाज़ आती है इंजन जब चलता है तो, लेकिन इंजन को चलाने वाली बैटरी जो है ना वो बड़ी शांत रहती है, वो ज़्यादा बोलती नहीं है, वो एकदम शांत रहती है। तो उसी प्रकार से मैं तो इंजन की तरह हूँ, बहुत आवाज़ करता हूँ, लेकिन मुझे जो प्रेरणा मिलती है, मुझे जो आशीर्वाद मिले हैं, वो गौर किशोर दास बाबा जी महाराज के हैं, उनके आशीर्वाद के कारण ही, उनकी प्रेरणा के कारण ही मैं जो हूँ इस प्रकार से प्रचार कर पा रहा हूँ, इस प्रकार से कृष्ण कथा जो है वो कर रहा हूँ। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि गुरु के प्रसन्नता से ही हम वास्तविक रूप से भक्ति में प्रगति कर सकते हैं। तो यही कारण था कि बलि भी जो कि इस प्रकार से परास्त हुए थे, वे आ, जब शुक्राचार्य की सेवा की तो शुक्राचार्य की सेवा के कारण फिर से बड़े प्रतिभाशाली, बड़े प्रभावशाली और शक्तिशाली जो है वो बन गए। तो इस प्रकार से हमने देखा कि कैसे जो बलि है शुक्राचार्य के आशीर्वाद से इस प्रकार से हम देखें कि शक्तिशाली बन, बन, बने हैं। तो इसके पश्चात अगले सत्र में चर्चा करेंगे कि कैसे वे इंद्र के ऊपर आक्रमण करते हैं और फिर आगे जो कथानक है वो किस प्रकार से बढ़ता है, इसके ऊपर चर्चा करेंगे। हरे कृष्ण।